फर्जिलाइजर के स्टोर या उसके होलसेल के विवसाई किसानों से जुड़ा हुआ कारोबार है इसलिए इसे गाउं या पर छोटे कस्वों में शुरू किया जा सकता है आप जाहे तो इसे अपने एरिया या शहर में कर सकते हैं अपना खुद का बिजनस कोलना आज के समय मे कोई बड़ी बात नहीं है और नौकरी के आसार कम होने के कारण कहीं लोग बिजनस फील में घुस भी रहे हैं कई बार ये भी देखा जाता है कि लोग अपने विवसाई में अच्छा खासा पैसा लगा देते हैं और बिजनस खोल भी देते हैं लेकिन ठीक से उस काम को ना क काम को कहां करेंगे यानि आपका स्टोर कहां होगा और कहां से आप अपने प्रोड़क्ट को लाएंगे और उसे किस एरिया में बेचेंगे अब खात का काम किसानी और खेती बाड़ी से चुड़ा है तो इसलिए आपको ऐसे एरिया में अपना स्टोर खोलना चाहिए जहां वैसे शिरू करे अबना खात का बिजनस की लेकिन इसमें हर किसी को जो सबसे बड़ी परशानी जहनी पड़ती है वो है इसके लाइसनस की. क्योंकि खात का बंडार और इसका वित्रण सरकार की देखरेक में ही किया जाता है. इसलिए इसके license को देने के लिए हर देश की सरकार कई नियम और शर्ते रखती है सब कुछ तैय करने के लिए आप से कई तरह के दस्तावेज जमा करने को भी कहा जाता है यही सबसे बड़ा कारण है कि अक्सर जब कोई इनसान इस तरह का कारोबार शुरू करने की सोचता है तो उसे पहले यही जान लेना चाहिए कि उसे खाद सप्लाई करने का license कैसे मिलेगा हला कि आज के समय में केंदर सितार्राड राजी सरकारों के साथ मिलकर अपनी रणितियों के तहट गाउं के इलागों में किसानों को सरपन्च यांग राम प्रधान के मादिम से ही मुफ्त में खाद का बितरं करा रही है लेकिन इस तरह की प्रणाली में खाद उन किसानों तक पहुंचने के लिए fertilizer store का ही इस्तेमाल किया जाता है खाद business के लिए market research देखा जाए तो fertilizer store का business एक ऐसा business idea है जो लंबे समय तक चलने वाला काम है अब क्योंकि हर दिन दुनिया में जनसंख्या लगातार बढ़ती जा रही है तो ऐसे में उनको खाने की भी जरूरत पढ़ती है और खाने के लिए खेत और सही खेती के लिए खाद का ही इस्तेमाल हमेशा सही किया गया है क्योंकि एक समूची एरिया में सरकार किसी एक इंसान या बिजनसमेन को ही इसकाम का लाइसेंस देती है और उस एरिया में जोतरे भी किसान या फिर खाद का इस्तेमाल करने वाले लोग होते हैं वो लाइसेंस प्राप्त व्यापारी से ही खाद को खरीदते हैं अगर आपको अपने एरिया में खाद बार्टने का लाइसंस मिल जाता है तो आप भी अपने एरिया में अपना स्टोर कहीं ऐसी जिगा खोल सकते हैं जहां किसानों को आप के पास आने जाने में जादा परिश्वानी का सामने ना करनापड़े खाद का स्टोर शुरू करड़ी के लिए सबसे अच्छी जगा अपनी नजदी की बाजार या फिर में रूट के पास हो सकती है अगर आपके पास किसी सड़क के नारे या पास के मारकेट में अपनी दुकान है तो आपके लिए ये सबसे बेस्ट रहेगा अगर ऐसा नहीं है तो आपके राय में अपनी दुकान ले सकते हैं दुकान का रेंट आपके मारकेट और एरिया की वेल्यू के हिसाब से तैह होगा इसलिए आप इसके अनुकूल अपनी दुकान का चेर्ण कर सकते हैं आप जहां भी अपनी दुकान खूलेंगे वह ध्यान रखें कि छोटे बड़े वहान आपकी दुकान में आसानी से आ जा सकें। क्योंकि खात की डिलिवरी या सप्लाइ के लिए ट्रक या कोई बड़ा वहान भी आपकी दुकान के सामने आ सकता है। इसके साथ ही सबसे जरूरी काम है कि अपनी दुकान का रेंट एग्रिमेंट या अगर आप लीज में दुकान ले रहे हैं तो लीज एग्रिमेंट जरूर कराएं। आप ओनर्शिप के तौर पर खात के स्टोर को असानी से शुरू कर सकते हैं। लेकिन क्रिशी से रिलेटेड इस तरह की किसी भी बिजनस को शुरू करने के लिए अलगलग तरह के लाइसेंस की जरूरत पड़ती है। कहने का मतलब यह है कि आपको खात कंट्रोल बोर्ड की तरफ से निर्धारत और निर्धेशित नियम कालूम को फॉलो करना होगा। कैसे काम करता है खात स्टोर का बिजनस। इस तरह का बिजनस अक्सर सरकार के नियंदरन में ही रहता है। इसलिए हो सकता है कि खात सप्लाई का लाइसंस लेने के बास सरकार की तरफ से आपके दुकार पर खुद ही सप्लायर भीज़ जाए। कहने का मतलब यह है कि खात स्टोर शुरू करने वाले हर इनसान की जानकारी सरकारी विभाग के पास हमेशा ही मौजूद रहती है। और खात सप्लाई में सरकार का का काफी एहन दूगदान रहता है तांकि किसानों को समय पर और सस्ते दामद पर खात मिल सके। इसके साथ ही आपको इस बात का भी ध्यार रखना होगा कि आपका स्टोर ऐसी जगाव में हो जहाँ कोई लीकेज या फिर पानी ना टपकता हो। आपको अपना खात का बिंडार एक दम सूखी जगाप रखना होगा और फर्ष को नमी प्रूफ बनाने की जरूरत होती है तांकि स्टोर के फर्ष पर किसी भी मौसम, सीजन या समय कोई नमी पैदा ना हो वरना इससे आपका सावान खराब हो जाएगा। अपने बिजनस की मारकेटिंग पर थ्यान दे किसानों को अपने एरिया में कम से कप एक ही खात का स्टोर मिलता है। जिसे आपको इस काम में जादा से जादा लाब मिल सके ओकी क्रेडिट बिजनस ओकी है।